नमस्कार मित्रों, मैं राजेंद्र पटेल आप सभी का अपने parth education परिवार में एक बार फिर से आज स्वागत करते हैं। और जैसा कि हम तीन मिनट पहले हैं, हो सकता है जो नए स्टूडेंट हों वो समय का इंतज़ार कर रहे हों, लेकिन मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे लोग हमसे जुड़ भी चुके हैं और लमसम पंद्रह सोलह लोग जुड़ चुके हैं। और बचे हुए समय में जो भी समय बचा हुआ है आप लोग जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए, है ना। हम देख रहे हैं हमारे सामने जुड़ हमारे साथ जुड़ चुके हैं प्रियंका गुप्ता जी, सुधा यादव जी, मनोज उपाध्याय जी, सविता जी, निधि यादव जी, करुणा करुणानंद भारती जी, विभा द्विवेदी जी, are, artist Jyoti Sharma ji, Charu Singh ji, Vipin Kumar ji, Rekha Chauhan ji, आप सभी लोग हमसे जुड़ चुके हैं और आप सभी लोगों का हम अपने इस parth education परिवार में हृदय से स्वागत करते हैं। और और लोग जुड़ते रहें, जैसे कुछ समय बचा हुआ है आप लोग जुड़ जाइए। और एक चीज़ और, जितने भी लोग आपके लोग के परिचय में हों, जितने भी लोग T G T, P G T, U G C NET की तैयारी कर रहे हों, आप उन सभी तक इस लिंक को शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज की भी क्लास पब्लिक है और उन तक भी यह सूचना पहुंच जाए कि क्लास चल रही है, वो हमारे साथ आज जुड़ सकती हैं। और दिल्ली D S S B T G T P G T का आपने देखा है कि उसकी भी तैयारी आप लोग तेजी से कर दीजिए, जिन लोगों ने फॉर्म फिल किया है, जिनको एग्जाम देना है। जो सिलेबस इसमें T G T P G T चल रहा है वह दिल्ली D S S B T G T P G T के लिए भी एकदम कंफर्टेबल है, है ना। तो जो U P T G T P G T और दिल्ली T G T P G T तैयारी कर रहे हैं, उन दोनों लोगों के लिए यह क्लासेस बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप अपने अन्य लोगों तक इस चीज़ को शेयर कर दीजिए। जैसा कि आप लोग को कल हम जब क्लास एंड हुई थी, हमने आपको छोड़ा था कि जर्मन विद्वान हीगेल ने कला को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा और फिर उन्होंने कला को जब दो मुख्य रूप से बांटा, ललित कला और उपयोगी कला, फिर उन्होंने उपयोगी कला को भी कई भागों में बांटा और हमारी ललित कला को भी मुख्य रूप से पांच भागों में बांटा। और जब उन लोग को पांच भागों में बांटा तो उनको भी दो अलग अलग रूपों में विभाजित कर दिया, जैसे कुछ अदृश्य कलाएं और कुछ दृश्य कलाएं। तो इनका इनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे और यहाँ से आपके एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं और अनवरत हर साल एक दो प्रश्न आपके Hegelian qualification of fine art से लेकर या आपके कलाओं के वर्गीकरण से लेकर से संबंधित हर साल एक दो प्रश्न आते हैं। देखने में यह प्रश्न बहुत ही छोटे होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं, लेकिन हम आप उन्हीं प्रश्नों को गलत कर देते हैं। तो ये ऐसे ऐसा महत्वपूर्ण टॉपिक है Hegelian qualification of fine arts, जो आप सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए इसको आप लोग बहुत अच्छी तरीके से देखेंगे। तो चलिए, कल हमने आपको बताया था कि हीगल जर्मन विद्वान हेगेल ने हेगेल ने कला को मुख्य रूप से दो भागों में विभाजित किया। ठीक है, यह इसके इस चीज के बारे में आ, कल हम बता चुके थे कौन कौन से थे, ललित कला और दूसरा उपयोगी कला। देखिए यहां से केवल हमने लिखा, अगर आपके दिमाग में प्रश्न बन रहे हैं और प्रश्न बनते भी हैं तो दो प्रश्न आप केवल हमने इतना लिख दिया है, यहीं से आपके दो प्रश्न क्लियर होते हैं। हम दोनों प्रश्न से पहले आपको जोड़ देते हैं, जिससे कि जितने ही धीमे धीमे हम आगे बढ़ते चले आप लोग पढ़ प्रश्नों से जुड़ते चलें। तो देखिए, हमने आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि Hegelian qualification of fine arts के लेखक कौन थे। तो Hegelian qualification of fine art जिसके बारे में हम लोग वर्णन कर रहे हैं, जिसका अध्ययन कर रहे हैं, इसके लेखक आपके हेगेल हैं, है ना। हेगेल नामक एक प्रसिद्ध विद्वान ने ललित कलाओं का वर्गीकरण अपने Hegelian qualification of fine arts नामक प्रसिद्ध पुस्तक में विधिवत किया है। प्रश्न बनता है, अगर आपके एग्जाम में दार्शनिकों के बारे में पूछा जाता है, विद्वानों के बारे में पूछा जाता है, चित्रकारों के बारे में पूछा जाता है कि वे मुख्य रूप से कहाँ के निवासी थे, आपसे पूछा जा सकता है कि हेगेल कहाँ के निवासी थे। तो पहला ही प्रश्न आपके सामने यहाँ पे यह है कि हेगेल आपके जर्मन के निवासी थे। एक प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट रेडी हो गया। उसके बाद जर्मन विद्वान हेगेल ने कला को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा। देखिए यहाँ पे आपको देखना है कला को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा। कलाएं कई प्रकार की होती हैं, है ना। चित्रकला भी कई प्रकार की होती है। चित्रकला कई प्रकार से तात्पर्य होता है, जैसे कपड़े पर बनाए गए चित्र को हम लोग पट चित्र बोलते हैं, है ना। और उसके बाद काष्ठ पर बनाए गए चित्र को हम लोग काष्ठ चित्र बोलते हैं, है ना। मिट्टी पर बनाए गए चित्र को हम लोग मृतपाट बोलते हैं या मृदभांड चित्र बोलते हैं। इस तरीके से जैसे शीशे पर बनाए गए चित्र को या शीशों को जोड़कर चित्रों की रचना करने को हम लोग शीशा चित्र बोलते हैं, है ना। कागज पर बनाए गए चित्रों को हम लोग लघु चित्र या छाया चित्र बोलते हैं। इस तरीके से चित्रों के भी कई रूप हैं, कलाओं के भी कई रूप हैं, लेकिन सामान्य रूप से इनका वर्गीकरण हम लोग बोलचाल की भाषा में ऐसे कर लेते हैं। लेकिन जब हम वैज्ञानिकों के अनुसार चलते हैं, दार्शनिकों के अनुसार चलते हैं, तो सबसे पहली बार जर्मन विद्वान हीगल ने हमारे कला को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा। पहला कौन सा है? ललित कला, और दूसरा हमारा कौन सा है? उपयोगी कला। अब आपको समझना यह है कि ललित कला क्या होती है और उपयोगी कला क्या होती है। जैसा कि हम आप जानते हैं कि कला का मतलब होता है सौंदर्य प्रदान करना। कोई भी चीज जो हमारे मन में सौंदर्य की अनुभूति प्रदान करे, सौंदर्य से तात्पर्य होता है आनंद। कोई भी क्रियाकलाप किसी भी जीव के द्वारा, किसी भी मनुष्य के द्वारा किया गया ऐसा कार्य जो हमारे मन को आनंद की अनुभूति कराए, हमारे मन में प्रसन्नता लाए, हमारे हृदय को प्रफुल्लित करे, ऐसे किए गए कार्य हमारे क्या कहलाते हैं? कलाएं कहलाती हैं। ठीक है, तो कला का तात्पर्य होता है, कला से आशय है कि आनंद देने वाली तत्व या आनंद देने वाले हमारे कारक। तो हमारे ये जर्मन विद्वान जो ललित कलाओं को दो भागों में बांटा, इन्होंने भाई कलाएं दो हैं, आ, सबका आ, मतलब एक ही है कि आनंद प्रदान करना, ये हम आशय लेते हैं। लेकिन हेगल महोदय ने कहा कि केवल इन कलाओं के माध्यम से आनंद की ही प्राप्ति नहीं की जा सकती, बल्कि आनंद के साथ साथ भौतिक सुखों को भी हम प्राप्त कर सकते हैं इसके माध्यम से। भौतिक सुख से तात्पर्य होता है कि जो हमारे जीवन, हम अपने जीवन जीने में प्रयोग करते हैं किसी भी वस्तु को। जैसे सपोज करिए कि वर्तमान समय में जो महामारी चल रही है, इसके लिए हमको दवाएं चाहिए, इसके लिए हमको खान पीन अच्छे करने चाहिए। तो इन ये हमारी पूर्ति कैसे होगी? जब हमको कहीं से पैसा मिलेगा, हम पैसे के माध्यम से ही दवाएं ले आएंगे, पैसे से ही हम अपने खाने पीने की चीज रखेंगे, है ना। अर्थात कुछ ऐसी भी कलाएं होती हैं जिसके माध्यम से हमको धनार्जन होता है, हम पैसा भी कमाते हैं, पैसे की अर्न करते हैं। इन कलाओं को हम लोग उपयोगी कला बोलते हैं, है ना। तो हीगल के ने कहा कि ललित कलाएं वह होती हैं जिसके माध्यम से हम हमें क्या होता है, जिसके माध्यम से हम अंदरूनी सुख की प्राप्त करते हैं या आंतरिक आंतरिक सुख की प्राप्त करते हैं। आंतरिक मीन्स जैसे कि वह कलाएं ऐसी होती क्षणभंगुर होती हैं, क्षणभंगुर मीन्स जैसे कि हम कोई सुंदर सा चित्र लगा हुआ है और जब हम उस सुंदर को चित्र को देखते हैं तो देखने के बाद हमें हम बोलते हैं बहुत अच्छा चित्र है, बहुत बढ़िया बनाया किसी ने चित्र है, है ना। और वह जैसे ही उस चित्र को हम छोड़ के आगे की तरफ बढ़ते हैं उस चित्र से हमारा ध्यान हट जाता है, अर्थात तो वह चित्र आपको कुछ समय के लिए आनंद प्रदान किया। उसके बाद सपोज करिए कि कहीं पर मंचन हो रहा हो, किसी कोई संगीत का कार्यक्रम हो रहा हो, कहीं नृत्य हो रहा हो, कहीं गीत वादक गीत कोई बच्चा या कोई सिंगर गा रहा हो, जब उस गीत या उस नृत्य का परफॉर्मेंस हमारे सामने होता रहता है तो हमारे अंदर क्या होती है, हमारी इंद्रियां प्रफुल्लित होती हैं, हम खुशी में तालियां भी बजाते हैं, खुशी में हमारे मन में विकार आता है, जो गीत वह प्रस्तुत करता रहता है हम भी गाने लगते हैं। अगर वह नृत्य कर रहा है, डांस वहां पे हो रहा है, तो हमारे मन में भी एक भाव पैदा होता है, हम भी डांस करने लगते हैं। सपोज करिए डांस करना हमें नहीं आता, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत हाथ पैर डुलाने लगते हैं। यही क्या है, आंतरिक सुख। आपके अंदर की इंद्रियों को प्रफुल्लित करना ही क्या कहलाता है, आंतरिक सुख। तो हीगल ने बताया कि वह ऐसी कलाएं जिसके माध्यम से हमको अंदरूनी सुख की प्राप्ति हो, उसे हम लोग ललित कला बोलती हैं। ठीक है। उसके बाद उन्होंने बताया कि उपयोगी कलाएं वह होती हैं जिसके माध्यम से हमको भौतिक सुख की प्राप्ति होती है। भौतिक सुख प्राप्त करने वाली हमारी कलाएं क्या है, जैसे बड़ईगिरी। बड़ईगिरी मीन्स जैसे जब सुनार सॉरी जो लोहार होता है वह कोई फर्नीचर बनाता है। जब वह फर्नीचर बनाता है तो अपने लिए नहीं बनाता, वह हमारे और आपके लिए बनाता है। हम आप पैसा देते हैं, पैसा देने के बाद उसको ले आते हैं, अपने घर रखते हैं और उसका हम प्रयोग करते हैं। अगर वह फर्नीचर हमको बनाना पड़े तो हम आप नहीं बना हम नहीं बना पाएंगे। अगर आप फर्नीचर बनाना नहीं जानते हैं तो आप नहीं बना पाएंगे। वह हम किसी से खरीदते हैं और वह कोई हमारे जैसा इंसान ही होता है कि अपने हाथ का कौशल के माध्यम से उसका निर्माण करता है। वह भी हमारी कला का एक उदाहरण होता है। अर्थात उसने फर्नीचर को बनाया और हमारे हाथ से बेच दिया, हमने उसको पैसा दिया, उसको क्या हुआ, उस कला के माध्यम से पैसे की प्राप्ति हुई, धनार्जन का प्राप्त हुआ और वह उस पैसे के माध्यम से अपने भौतिक सुखों को क्या किया, प्राप्त किया। सुना इस प्रकार इसी प्रकार से सुनार, सुनार क्या होता है, वह गहने बनाता है, गहने बना के हमें सजाता है, आपको सजाता है, वह खुद थोड़ी पहन लेता है। इतने महंगे अगर रोज बना बना के पहने तब तो बेकार बेकार हो जाएगा। वह बना के बेचता है, हम आपको देता है और हम आप अपने आप को सजाने के लिए, अपने घर के परिवार के सदस्यों को सजाने के लिए, अलंकृत करने के लिए, गहना मीन्स अलंकरण करना, करने के लिए वह सुनार से जाके खरीदते हैं, सुनार से बनवाते हैं, उनको पैसा देते हैं। जब हम उसको पैसा देते हैं, गहना हम आप अपने से नहीं बना पाते, उससे बनवाते हैं, वह बना के हमको देता है, उसको हम पैसा देते हैं, वह पैसा पाता है, वो अपना काम करता है, है ना। तो कुछ ऐसी कलाएं होती हैं जिसके माध्यम से कलाकार स्वयं धनार्जन करता है, पैसा कमाता है। ऐसी कलाओं को हम लोग क्या बोलते हैं, हीगल ने बताया कि वह क्या होती है, उपयोगी कला होती है। ये चीज मेरी आप लोग के समझ में आ गया होगा।
आप लोग के कमेंट रुक चुके हैं सर, एक बार देखिएगा कमेंट इसके इनके। तो चलिए ये चीज आप लोग की समझ में आई सर, एक बार इस वहीं पे आप रुक चुका है ये,
लाइव चैट बैक करिए, थोड़ा बैक करिए। हाँ, इसको पीछे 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 लाइव चैट।
ठीक। चलिए देखिए, तो बताइए ये जो चीज हमने आपको बताई आप लोग को समझ में आई कि नहीं आई? अगर आ गई होगी तो ये, ये सारी चीजें ऐसी हैं आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती, समझने की जरूरतें हैं। चलिए आगे चलते हैं। फिर हीगल ने बाद में क्या किया कि आपकी इस ललित कला को भी पांच भागों में बांटा। महत्वपूर्ण टॉपिक चल रही है, आपको बहुत ही ध्यान से देखना है। अब देखिए यहाँ पे हीगल ने ललित कला को पांच भागों में विभाजित किया, अर्थात अर्थात ललित कलाएं ललित कलाएं पांच होती हैं। अब देख लीजिए, हमने इसके पहले पहले पेज पे हमने आपको बताया कि हीगल ने कला को कितने भागों में बांटा है ना। तो कला को उन्होंने मुख्य रूप से दो भागों में बांट दिया। प्रश्न संख्या एक हो गया कि कला को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा गया है, तो कला को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है। अब बात बनती है, देखिए यहाँ पे दो प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, दो तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। पहला ये है कि हीगल ने इस ललित कला को हीगल ने ललित कला को कितने भागों में विभाजित किया है ना? तो हीगल ने ललित कला को मुख्य रूप से पांच भागों में विभाजित किया। या दूसरे प्रकार से पूछा जाएगा प्रश्न कि ललित कलाएं कुल कितनी होती हैं या ललित कलाओं की संख्या बताइए। तो ललित कलाओं की संख्या कितनी हो गई? पांच। तो हमने लिखा अर्थात ललित कलाएं पांच होती हैं। ये इस तरीके का प्रश्न पूछा जाता है, दोनों तरीके के प्रश्न पूछा जाएगा और ये प्रश्न पूछे गए हैं। छोटे छोटे प्रश्न हैं लेकिन इतने महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो अनवरत आने वाले प्रश्न हैं। ये प्रश्न अगर आपके गलत हो गए, आपको समझने में गलतियां हो गई, आप समझ लीजिए कंपटीशन से आप बाहर हो जाएंगे। और यहाँ पे गलतियां होती हैं, क्यों गलतियां होती हैं? कला, ललित कला, ललित कला के भाग, ललित कला के रूप, अगर आप सभी शब्दों को नहीं समझेंगे, शब्दों को नहीं समझेंगे, गलतियां करते चले जाएंगे। TGT में छोटे प्रश्न होते हैं, वहां आपको था, थे, थी, है, होगा, ये सारी चीजों को आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो हमने अभी कहा कि ललित कलाएं, कला मुख्य रूप से, या हीगल ने ललित कला को कितने भागों में बांटा, तो कला को दो भागों में। एक प्रश्न हो गया, लेकिन अगर कुछ प्रश्न हो गया कि हीगल ने ललित कला को कितने भागों में बांटा, आंसर बदल गया है ना। तो कला को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा, ललित कला को पांच भागों में बांटा। अर्थात हीगल के अनुसार कलाएं मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं, जबकि ललित कलाएं मुख्य रूप से पांच प्रकार की होती हैं। और वह कौन कौन सी हैं? अब पांच प्रकार की होती हैं, वह कौन कौन सी, ये देख लीजिए। तो पहला देखिए काव्य कला, दूसरा है संगीत कला, तीसरा है चित्रकला, चौथा है मूर्तिकला और पांचवा है स्थापत्य कला।
ये पांच हमारे हीगल के अनुसार ललित कला को इन्होंने पांच भागों में बांटा। एक चीज और आपको गौर करना है कि ये जो हमने पांचों ललित कलाएं लिखी हैं यह क्रमशः हैं। क्रमशः से तात्पर्य होता है कि हीगल ने इन ललित कलाओं को किस नंबर पे रखा। तो पहले नंबर पे इन्होंने मीन्स हीगल के अनुसार सबसे उच्च कला कौन सी है, तो हीगल के अनुसार सबसे उच्च कला कौन सी हो गई? काव्य कला, क्योंकि इन्होंने काव्य कला को पहले स्थान पर रखा है। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा हीगल ने किस कला, संगीत कला को किस स्थान पर रखा, तो संगीत कला को दूसरे स्थान पे। अर्थात जो क्रम से हमने लिखा है या उसके क्रम है, आपसे पूछा जाता है क्रम, आपसे पूछ लिया जाएगा कि हीगल ने चित्रकला को किस स्थान पर रखा है, तो हीगल ने चित्रकला को तीसरे स्थान पर रखा, जबकि चौथे स्थान पर इन्होंने मूर्ति कला को रखा, पांचवें स्थान पर इन्होंने स्थापत्य कला को रखा। अर्थात देख लीजिए, आप लोग कभी कभी समझने में गलतियां करते हैं, ये सब बड़े महत्वपूर्ण चीज है। अर्थात हीगल के अनुसार हीगल के अनुसार सबसे उच्च कला सबसे उच्च कला काव्य कला होती है होती है, जबकि जबकि हीगल के अनुसार हीगल के अनुसार सबसे निम्न कला सबसे निम्न कला स्थापत्य कला। मेरी बात आप लोग के समझ में आ गई होगी। ये सब प्रश्न जो हम निकाल के रख रहे हैं सब प्रश्न आए हुए हैं। सबसे हीगल के अनुसार सबसे उच्च कला कौन सी है, या ललित कलाओं में ललित कलाओं में सबसे उच्च कला कौन सी मानी गई है, या ललित कलाओं में सबसे निम्न कला कौन सी मानी गई है। तो हीगल ने जो पांच ललित कला बताई, उन्होंने बताया कि हीगल के अनुसार सबसे उच्च कला काव्य कला एवं सबसे निम्न कला कौन सी हो गई, स्थापत्य कला। ये चीज आपको कंफर्म हो गया। कितने प्रकार के प्रश्न हुए केवल Hegelian qualification of fine art से आप नहीं समझ पा रहे होगे, बहुत सारे प्रश्न हो गए। पहला नंबर, हीगल ने कला को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा, दो, एक प्रश्न। दूसरा प्रश्न, हीगल ने ललित कला को कितने भागों में बांटा, पांच।
दो प्रश्न। तीसरा नंबर, हीगल ने सबसे उच्च कला किसको बताई? काव्य कला को। उसके बाद हीगल ने सबसे निम्न कला किसे बताई? स्थापत्य कला को। आपसे पूछा जा सकता है कि हीगल ने चित्रकला को किस स्थान पर रखा, तो हीगल ने चित्रकला को क्या रखा, किस स्थान पर रखा है? तीसरे स्थान पर रखा है। जबकि इसके पहले हमने आपको बताया कि भरत मुनि, भरत मुनि नाम नामक एक प्रसिद्ध हमारे विद्वान ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ कामसूत्र में कुल चौसठ कलाओं का वर्णन किया है। इसके बारे में हम आपसे जिक्र कर चुके हैं। और उस चौसठ कलाओं मतलब हाँ, और उन चौसठ कलाओं का जो उन्होंने क्रम स्थापित किया है, जिस क्रम में रखा है, उन्होंने सबसे उच्च स्थान पर किसको रखा था, हमने आपको बताया। चलिए बताइए, आप लोग आंसर दीजिए। चलिए इसका आंसर बताइए हमें कि वात्स्यायन मुनि ने सबसे उच्च कला किसे बताया है। जल्दी से आंसर दीजिए इसका। चलिए, प्रियंका गुप्ता का आंसर आया है संगीत कला, वेरी गुड। मैं देख रहा हूं संगीत, बहुत सही। अर्थात यह प्रश्न आप लोग को रेडी हो चुका है, है ना। दीपक मद्धेशिया का भी आंसर आ चुका है संगीत कला, ठीक। तो ये दो प्रश्न आपके रेडी हो गए, कामसूत्र या वात्स्यायन मुनि के अनुसार सबसे उच्च कला कौन सी हो गई? काव्य कला हो गई। जबकि हीगल के अनुसार सबसे उच्च कला कौन सी हो गई? काव्य कला हो गई। वात्स्यायन मुनि के अनुसार सबसे निम्न कला व्यायाम कला हो गई, जबकि हीगल के अनुसार सबसे निम्न कला कौन हो गई? स्थापत्य कला हो गई। ये सब आप चीज के लिए कंफर्म हो गया होगा मेरे हिसाब से। उसके बाद और गौर कर लीजिए, वात्स्यायन मुनि ने अपने चौसठों कलाओं में चित्रकला को चौथे स्थान पर रखा। ये सब प्रश्न पूछे जाते हैं। हीगल वात्स्यायन मुनि ने चित्रकला को किस स्थान पर रखा है? तो चौथे स्थान पे। जबकि आपके हीगल ने या Hegelian qualification of fine arts में चित्रकला को किस स्थान पर बता रखा गया है? तो यहां पर इनको तीसरे स्थान पर रखा गया है। ये चीज आपके समझ में आ गई। लेकिन अगर सपोज करिए आपसे पूछ लिया जाए कि किस प्रसिद्ध ग्रंथ में चित्रकला को सर्वोच्च कला बताई गई है, यह प्रश्न कई बार आया है। किस प्रसिद्ध ग्रंथ में चित्रकला को सर्वोच्च कला बताई गई है, आप लोग को बताया गया है। चलिए आप लोग के आंसर का हम इंतजार करते हैं कि किस प्रसिद्ध ग्रंथ में चित्रकला को सर्वोच्च कला बताई गई है। देखना चाहता हूं कि पहला आंसर कौन देता है। अभी तक किसी का आंसर आया नहीं है। दीपक मद्धेशिया का आंसर आया है विष्णु ग्रंथ। चलिए ऑल इन वन, अर्थात दोनों लोग का आंसर सही है। आ, विष्णु धर्मोत्तर पुराण, बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है विष्णु धर्मोत्तर पुराण। नोट करके लिख लीजिए, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आ चुका प्रश्न है। ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार आ चुका प्रश्न है, इसलिए हमने आपको बोल्ड किया कि यह प्रश्न जो आए हुए प्रश्न है वह प्रश्न गलत नहीं होने चाहिए, है ना। हीगल के अनुसार या ललित कलाओं में सबसे उच्च कला काव्य कला, यह भी प्रश्न पूछा जा चुका है, इसलिए हमने कई बार वो किया। लेकिन अभी संभवतः मेरे नजर के सामने ये नहीं आया है कि कामसूत्र या वात्स्यायन मुनि के अनुसार सबसे उच्च कला कौन सी है, संभवतः यह प्रश्न भी नहीं पूछा गया है। तो ये तीनों प्रश्न ऐसे इंपॉर्टेंट है, पूछे जाएंगे तो आपको तीनों में अंतर, तीनों लोगों के कथनों में अंतर, तीनों लोग के अनुसार कलाओं का जो वर्गीकरण किया गया, स्थान जो दिया गया है, इनको आपको देखना पड़ेगा। इसके हम आगे चलते हैं तो हीगेल हीगल ने बताया ललित कलाएं कितनी होती है, पांच। ये चीज आपको बताया गया है। हमने इसलिए ऐसा लिखा कि अब ये समझिए कि हीगल ने ललित कला को पांच भागों में तो विभाजित किया ही है, है ना। सुनते सुनते आप लोग को याद हो गया होगा, एक दो तीन चार और पांच, ये इनका क्रम भी है। आप ऐसे देखेंगे, ऐसे करेंगे, फिर ऐसे बढ़ते हुए क्रम में करेंगे, अर्थात सबसे ऊपर काव्य कला, फिर संगीत कला, फिर चित्रकला, फिर मूर्ति कला, फिर स्थापत्य कला। अब इसके बाद ये भी है कि हीगल ने इस इन पांचों ललित कलाओं को भी दो भागों में विभाजित किया है, सॉरी दो रूपों में विभाजित किया है। दो रूप का मीन्स होता है, रूप मीन्स होता है दृश्य और अदृश्य। दृश्य और अदृश्य। कुछ कलाएं ऐसी होती हैं जिसको हम देख सकते हैं और कुछ कलाएं ऐसी होती हैं जिसको हम सिर्फ एहसास कर सकते हैं, क्षणभंगुर होती हैं ना। जो कम समय वाली कलाएं होती हैं, जो हमको कुछ समय के लिए आनंद देती हैं, उसके बाद खत्म हो जाती हैं, उसको हम लोग अरूपप्रद कला बोलते हैं। और वह कलाएं जो अस्थायी रहती हैं, जिनको हम छू सकते हैं, पकड़ सकते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं, ये हमारी रूपप्रद कला होती है। तो हीगल ने इस ललित कला को भी दो रूपों में विभाजित किया। ठीक है, यहाँ पे लिख लीजिए, हीगल ने ललित कला को दो रूपों में किया है। पहला रूपप्रद कला और दूसरा अरूपप्रद। मेरी बात समझ में आ गई? ये जो हमारी पांच कलाएं हैं, ललित कलाएं, इन पांचों ललित कलाओं को भी हीगल ने दो रूपों में विभाजित कर दिया। दो रूपों में, अर्थात इसमें कुछ ऐसी कलाएं हैं जिनको हम सिर्फ एहसास कर सकते हैं, फीलिंग कर सकते हैं, सुन सकते हैं, और जब तक हम सुनते रहेंगे, जब तक हम देखते रहेंगे, हम उसमें रमे रहेंगे, वह हमको आनंद आनंद प्रदान करते रहेंगे, हम उनसे आनंदित होते रहेंगे, हमारे अंदर प्रसन्नता का भाव जागृत होता रहेगा, हमें आनंद की प्राप्त होती रहेगी। लेकिन जैसे ही वह परफॉर्मेंस बंद होता है, वैसे ही वह कलाएं हमारी क्या होती हैं, क्षण भंग मतलब खत्म हो जाती, समाप्त हो जाती हैं। तो जो कुछ पल के लिए कलाएं होती हैं हमारे साथ रहती हैं, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, अरूपप्रद कलाएं, क्योंकि उन कलाओं को हम पकड़ कर ले आकर कहीं रख नहीं सकते, कुछ समय के लिए हम उसको रोक नहीं सकते। जैसे शादी विवाह का माहौल चल रहा है, इसमें तो कोरोना फैला हुआ है, नहीं तो आप लोग शादियों में रहते, और जब शादियों में आप जाते हैं तो मैंने कई बार आपको बताया है कि जब आप लोग वहाँ डी जे बजता है तो जिसको डांस करने आता है तो तो मड़राता रहता है कि हमको डांस करने का मन है और अभी हम करेंगे, है ना, वो मौका पाता ही वो शुरू हो जाता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको डीजे जो साउंड होते हैं उनके आवाज, उनके बेस तो अच्छा लगता रहता है, उनके मन को टंच करता रहता है, लेकिन क्या करे बेचारे, उनको डांस करना ही नहीं आता। जब उनको डांस करना नहीं आता तो क्या करते रहते, दूसरे को ही ठेले पड़े रहते हैं कि आप ही डांस करो, ऐसा होता है। तो वह जब डांस, जैसे ही डीजे बंद हो जाता है, सभी लोग जो डांस करते रहते हैं एकदम शांत होकर खड़े हो जाते हैं, तब अपना पसीने वसीने टॉवेल वेल लेके पानी लेके पीने लगते हैं। अर्थात वह कलाएं क्या होती, उस समय क्या था उनके पास, क्षण भंगुर थी। जैसे ही बाजा बंद हुआ वो सारी कलाएं उनकी वहीं से समाप्त हो गई। तो इन जो हमारी पांच कलाएं हैं, हेगल ने इनको भी दो भागों में विभाजित कर दिया, दो रूपों में विभाजित कर दिया, रूपप्रद और अरूपप्रद। कुछ ऐसी हैं जो हर समय हमको दिखती रहेंगी, जैसे आपने चित्र बना दिया, चित्र बना के आप कहीं अपने दीवार पे लगा दीजिए, वो जब नजर जाएगी तब दिखेगा। और इस दीवार पे नहीं अच्छा लग रहा है, यहां से उठा के दूसरे दीवार पे लगा दीजिए, वहां भी नहीं अच्छा लग रहा है दूसरे कमरे में ले जाके लगा दीजिए, लेकिन वह क्या है, हटेगा नहीं, पड़ा रहेगा वहीं। कोई आप मूर्ति बना लीजिए, मूर्ति आप अपने कमरे में टेबल पर रख लीजिए, नहीं अच्छा है अलमारी में रख दीजिए, नहीं अच्छा है बाहर ले जाकर रख दीजिए, लेकिन वो पड़ी रहेगी, वहीं रहेगी, आप छू सकते हैं, पकड़ सकते हैं, एक स्थान से लेकर दूसरे स्थान पर रख सकते हैं। उसी तरीके से हमारा स्थापत्य कला है। आप मंदिर बना लीजिए, आप घर बना लीजिए, भवन बना लीजिए, पुल बना लीजिए, सड़क बना लीजिए, ये सभी हमारे स्थापत्य कला के उदाहरण हैं। ये हटने वाले नहीं है, समाप्त होने वाले नहीं है। अर्थात ये ये हर समय आपके नजर के सामने दिखते रहेंगे। अर्थात ये सब क्या है, रूपप्रद कलाएं हैं। तो यहाँ जो हमारी पांच कलाएं हैं, इनमें कुछ रूपप्रद हैं और कुछ अरूपप्रद हैं, तो उनको भी देखना है, हम आपको बता दिए हैं। तो यहाँ आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जो हमारी काव्य कला है और संगीत कला है, ये जो हमारा काव्य है और संगीत, हमने आपको बताया कि कोई कवि अगर गीत गाता रहे, कोई छंद गाता रहे, या कोई कलाकार कोई कविता पढ़ता रहे, और जब कविता पढ़ता रहता है तो अच्छा लगता है, उसका वह सुर लय और ताल में गाता है, उसमें रस छंद अलंकार समाहित होते हैं, तो हमको अच्छा लगता है। और जैसे ही वह बंद करता है, वह सारी कलाएं उसकी समाप्त हो जाती हैं और हमारे मन को जो आनंद मिलता है वह भी खत्म हो जाता है। उसी तरीके संगीत है। संगीत में हमने अभी आपको डीजे का एग्जाम्पल दिया। कहीं कोई प्रोग्राम हो रहा हो, सपोज करिए उसी शादी में ऑर्केस्ट्रा गया हुआ है, कोई नृत्यांगना है वो नृत्य कर रही है, जब नृत्य करती रहती तो हम लोग भी डांस करते हैं उसके साथ, लेकिन जैसे ही वह बंद कर देती है हम लोग मंच छोड़ के थोड़ा सा दूर चले जाते हैं। वह भी क्या है, क्षणभंगुर कला है, अर्थात उनके नृत्य को हम पकड़ नहीं सकते, फिर दूसरा कोई आ जाएगा। तो ये हमारी काव्य कला और संगीत कला हमारी क्या है, अरूपप्रद कलाएं हैं, दिखने वाली रुकने वाली नहीं, क्षणभंगुर है। अर्थात काव्य कला को और संगीत कला को हीगल ने अरूपप्रद कला बताया है।
ठीक है। जबकि चित्रकला, मूर्तिकला और स्थापत्य कला, चित्रकला, मूर्तिकला और स्थापत्य कला हमने बताया कि ये क्षणभंगुर नहीं है, ये एक बार बना दिए आप, सुरक्षित रखे रहिए, काफी दिनों तक चलती है, है ना। अर्थात ये हमारी क्या है, रूपप्रद कलाएं। ठीक है, ये यहां से प्रश्न अभी T G T दो हज़ार ग्यारह में भी पूछा गया है, तेरह में भी पूछा गया है, संभवतः सोलह में भी इससे प्रश्न पूछे गए हैं रूपप्रद और अपरूपप्रद में। इसमें से तीन को दिया गया था, एक इसमें दिया गया था, इसमें से कौन एक और रूपप्रद कला है, है ना। अगर ये चीज आपके समझ में आई होगी, जितने क्लास में चल रहा है आपको अच्छा भी लगेगा, और हर साल जब जब आप एग्जाम देंगे एक दो प्रश्न आपके सामने उपस्थित रहेगा लेके आठ से दस नंबर की मैं बात कर रहा हूं, हर बार आपको मिलेगा। अभी एक दो पॉइंट और आपको बता दे रहे हैं, आपको लगेगा नहीं बिल्कुल सही सर बोल रहे हैं, आप लोग देखे होंगे। अब जैसे ये जो हमारी पांच ललित कलाएं हैं, रूपप्रद अरूपप्रद भी हो गई, रूपप्रद भी हो गई। अब आपको इसमें यह भी देखना है कि जैसे चित्रकला, इन सभी कलाओं का आधार भी बताया गया है, इन कलाओं का मुख्य आधार क्या माना जाता है। जैसे हम आपको बता दें कि जो हमारी काव्य कला है इसका मुख्य आधार होता है शब्द और नाद, शब्द और अर्थ, सॉरी शब्द और अर्थ। अर्थात जो कवि कोई शब्द में शब्द को ऐसे ऐसे पिरो कर, ऐसे ऐसे लिख कर ऐसा बढ़िया काव्य की रचना कर देता है कि जब हम आप उसको कविता पाठ करते हैं, जब उसके हम अर्थ को निकालते हैं, हमें बहुत ही आनंद आता है। तो काव्य में कवि या लेखक क्या करता है, शब्दों को, अच्छे अच्छे शब्दों को रच के एक अच्छे काव्य की रचना करता है। इसलिए काव्य कला का आधार शब्द और अर्थ को माना गया है। जबकि ये आपकी संगीत कला जो है, इसका जो आधार है स्वर और नाद। स्वर अर्थात कोई भी कविता हो, कोई भी गीत हो, जब आप उसको सुंदर तरीके से गाते हैं, जो गायक होता है, जो गायिका होती है, जब वो जितना ही सुंदर गाती है उतना ही वो हमें अच्छा लगता है, है ना। अर्थात अगर कोई गीत बहुत अच्छा हो, अगर उसको गाने वाला अच्छा ना हो तो सारा का सारा गीत उसका क्या होगा, खराब हो जाएगा। इसलिए गीत कोई और लिखता है, गाता कोई और है। तो ये जो संगीत कला है इसका जो आधार होता है उस स्वर और नाद होता है। ठीक है। चित्रकला है, ये चित्रकला है, इसका जो आधार होता है रंग और ब्रश होता है। अगर चित्र बनाना हो, रंग और ब्रश ही ना हो तो आप समझ लीजिए कि कोई चित्र अलंकृत नहीं बना सकते। अर्थात चित्रकला का जो मुख्य आधार माना गया है वह क्या है, रंग और ब्रश।
मूर्ति हमारी जो है, इसका जो मुख्य आधार है वह है सीमेंट और कंक्रीट आदि मिट्टी। सीमेंट, कंक्रीट या मिट्टी जो आपके मूर्ति कला का मुख्य आधार माना गया है। उसी तरीके से स्थापत्य कला, स्थापत्य कला में अगर ईंट ना हो, पाषाण ना हो, ईंट पाषाण या सीमेंट बालू ये सब ना हो तो आप किसी भी मकान, किसी भी भवन, किसी भी मंदिर की रचना आप नहीं कर सकते। अर्थात इसका जो आधार है ईंट और पाषाण को माना गया है। यहां तक समझ में आ गया होगा। इसके आगे अभी देखिए, अभी और भी यहां से प्रश्न बचे हुए, और प्रश्न क्या बचे हैं कि इनमें से दो महत्वपूर्ण चीजें हैं, दो प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और कई बार आए हुए भी प्रश्न हैं, वह भी आपको देखना है। जैसे यहाँ पे चित्रकला है और मूर्तिकला। हम लोग सामान्य रूप से जो हम तैयारी कर रहे हैं, जिसका हम क्लास कर रहे हैं, चित्रकला ड्राइंग का पेपर हम लोग देते हैं, ड्राइंग एंड पेंटिंग का हम देखते हैं। हम लोग TGT PGT जो टीचर बन के जाएंगे, चित्रकला के अध्यापक बन के जाएंगे। इन कलाओं में हमको मुख्य रूप से चित्रकला को पढ़ना है या चित्रकला के हम टीचर मुख्य रूप से बन के जाएंगे। तो चित्रकला और मूर्तिकला से दो ऐसे प्रश्न बनते हैं जो अनवरत आते हैं और आपके जानकारी के लिए महत्वपूर्ण है। अर्थात यहाँ देखिए, यह जो चित्रकला होता है, यह चित्रों का, किसी भी चित्र की रचना करने के लिए एक धरातल की आवश्यकता पड़ती है। अर्थात चित्र रचना का धरातल एक ऐसा तत्व है, चित्र रचना का धरातल, धरातल वो चाहे शिलाखंड हो, चाहे कागज हो, चाहे कपड़ा हो, चाहे हाथी दांत हो, चाहे लकड़ी हो, ठीक है, चाहे ताड़पत्र हो, कोई भी चीज हो, बगैर किसी धरातल के कलाकार किसी भी चित्र की रचना नहीं कर सकता। हवा में तो हम लिख नहीं पाएंगे, हवा में हम ब्रश चलाएंगे कुछ बनेगा ही नहीं, है ना। इसलिए चित्र रचना करने के लिए किसी न किसी धरातल की जरूरत पड़ती है। अर्थात बिना धरातल के कला का एक ऐसा तत्व धरातल है जिसके अभाव में कोई भी चित्र रचना करना असंभव है। और वह ये जो चित्र है, इसकी जो धरातल होती है उसमें लंबाई और चौड़ाई निहित होती है। अर्थात ये जो हमारा चित्र है, अर्थात जो हमारी चित्रकला होती है, यह दो आयामी होती है। बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चित्रकला कितनी आयामी होती है? दो। कई बार आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। चित्रकला दो आयामी होती है, एक भी, यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उसी तरीके से हमारी मूर्तिकला है। मूर्तिकला हमारी क्या होती है? थ्री आयामी होती है।
मूर्तिकला कितने आयामी होती है? तीन, अर्थात इसमें लंबाई गुणते चौड़ाई गुणते ऊंचाई। मूर्तियों में लंबाई गुणते चौड़ाई गुणते ऊंचाई होती है, जबकि हमारी चित्रकला में लंबाई और चौड़ाई होती है, ऊंचाई नहीं होती है। अर्थात यहां आप लिख लीजिए लंबाई गुणते चौड़ाई। चित्रकला दो आयामी और मूर्तिकला आपकी त्रिआयामी होती है। ठीक, यह इतने महत्वपूर्ण प्रश्न, ऐसे भी कोई सज्जन है जिनको न समझ में आया हो, या ये सारी चीजें आप लोग के समझ में नहीं आई कि नहीं आई? अगर नहीं आई तो क्यों नहीं आई, आप अपने कमेंट के माध्यम से जल्दी से बताएं। दीपक मध्यसिया जी कहना सर कलाओं में सब में सबसे श्रेष्ठ कला काव्य कला को माना गया, बिल्कुल सही है। अजय कुशवाहा जी देखिए, आप टीचर कला के बन के जाते हैं और वहाँ पे कलाएं के साथ साथ अन्य भी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं आपको, आपको सोशल वर्क पढ़ाने के लिए दे दिया जाता है। आप जिस विषय में आप रुचि रखते हैं विद्यालय में जाने के बाद आप वह विद्यालय वह विद्यालय में वह चीज़ आपको पढ़ाने के लिए दी जाती है, है ना। आप केवल ऐसा नहीं कि आप चित्रकला के टीचर बन के जाते हैं तो चित्रकला ही पढ़ाएंगे, समझ रहे हैं ना। तो आप चित्रकला के अध्यापक होकर जाएंगे, वहाँ आपको अगर math आती math भी आप पढ़ा सकते हैं, इंग्लिश आती तो इंग्लिश भी पढ़ाने को दिया जाएगा, सामाजिक विज्ञान आता है सामाजिक विज्ञान में आपके क्लास लगा दिया जाएगा, सभी क्लास लगाए दिए जाते हैं। अजय कुमार सर जी समझ में आ गया, धन्यवाद जी। रिया पटेल जी आ गया सर, अंजना सिंह आ गया सर, धन्यवाद जी। मनोज उपाध्याय जी खूब समझ में आ गया सर, धन्यवाद। विमल कुमार आ, सर एडमिशन लेना है, आ, विमल कुमार जी एडमिशन लेना है, आप दिए गए जो नंबर्स हैं उन नंबरों पे बात कर लीजिए और बात करने के बाद आप जो भी वहाँ से इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं, जो चीज़ें बताई जाती है तो वैसा करके आप एडमिशन ले लीजिए।
चलिए देखिए, इसके साथ साथ आप देखिए, हम आपको जोड़ना चाहते हैं कुछ चीजें से प्रश्न है। अब ये प्रश्न तो चलिए ठीक है, ललित कलाएं हो गई, कलाएं हो गई, लेकिन अब कुछ ऐसी चीजें हैं जो हर समय आप ये चीजें आपको तो पुस्तक में देखेंगे, पुस्तक में देखेंगे तो आपको किताब में वर्णित मिल जाएंगी, लेकिन हम कुछ ऐसे पहलुओं से आपको जोड़ देना चाहते हैं जो विशेष तौर पर नए आ, हमारे स्टूडेंट्स हैं कि वह वो, वो ऐसी चीजें हैं जिनको आज बहुत सारे ऐसे अध्यापक हैं जो कला के टीचर्स हैं जो पढ़ा भी रहे हैं, आज तक उनको भी नहीं पता है। क्यों नहीं पता है? क्योंकि उन्होंने भी इसी ट्रेंड से तैयारी की। किस ट्रेंड से? आने वाला जो एग्जाम्स है, एग्जाम के ट्रेंड से उन्होंने तैयारी की, उनको गहराई से अध्ययन उन्होंने नहीं किया। आज भी छोटे छोटे प्रश्नों को लेकर वो भ्रमित हो जाती हैं और हम नहीं चाहते हैं जिस तरीके से छोटे छोटे प्रश्न हमने जो आपको बताए हैं ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, उसी तरीके से वे प्रश्न भी आप लोग के लिए महत्वपूर्ण हैं। हम आपको सभी लोगों को आगे चलने से पहले कुछ ऐसे प्रश्नों से जोड़ देना चाहते हैं कि जो प्रश्न बड़े बड़े कॉम्पिटिटर आसानी से गलती करके चले आते हैं। और क्यों गलती करके चले आते हैं? क्योंकि वह उन पहलुओं पे अधिक जोर ही नहीं दिए होते हैं, और जोर नहीं दिए होते हैं छोटी चीज ना पढ़ के बल्कि बड़ी चीज पढ़ लेते हैं, और TGT का स्तर जो है वो छोटा है, और छोटा सा तीन चार शब्द का प्रश्न देकर आपके प्रश्न को गलत करा देती हैं, है ना। तो हम कुछ प्रश्न आपको पहले जोड़ते हैं, फिर हम आगे चलते हैं। देखिए एक प्रश्न हमारा देख लीजिए, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए पहला प्रश्न जैसे हम आपसे पूछे, हम पहला प्रश्न पूछ रहे हैं कि भारतीय कला क्या प्रधान है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है, चलिए ये दो प्रश्न कुछ ऐसे भी लोग हैं, देखिए पहले ऑल इन वन का आंसर आया है, नहीं इसके पहले दीपक मध्येसिया जी का आंसर आया है, रेखा प्रधान, बहुत और लोगों के भी रेखा प्रधान आ गए हैं, और लोगों को के, के धर्म प्रधान आए हैं, है ना, भारतीय कला रेखा प्रधान है अजय कुमार, ठीक है। चलिए देख लीजिए कि आप लोग ही आंसर दे रहे हैं, आप लोग आंसर दे रहे हैं। मुझे लगता है कि इसमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं, एक लोग एक बार सिलेबस को पूर्ण कर चुके होंगे, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो एक दो बार एग्जाम दे भी चुके होंगे, और बहुत सारे कुछ ऐसे भी हमारे मित्र होंगे जो पहली बार एग्जाम दे रहे होंगे। लेकिन अभी तक ये छोटे छोटे प्रश्न हैं, दोनों छोटे छोटे प्रश्न हैं, और हम अपने स्टूडेंट को तो एक दो बार बता भी चुके हैं, लेकिन आज भी इन दोनों छोटो छोटे प्रश्नों का आंसर आप लोगों के पास, सभी के पास अलग अलग है, और सभी के पास अलग अलग है। इसका मतलब ये है कि आप दो आप सभी लोगों में अभी तक कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। सपोज करिए कि दोनों प्रश्न आपके TGT दो हज़ार इक्कीस में आ जाएं, तो क्या आप एकदम हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ दोनों प्रश्न को सही कर सकते हैं? कितने लोग कर सकते हैं बताइए? अभी भी मैं कह रहा हूं जितने लोग जुड़े हैं इनमें से नब्बे परसेंट भी लोग, पंचानवे परसेंट में बात कर रहा हूं, पंचानवे परसेंट लोग भी इन दोनों प्रश्नों को सही नहीं कर सकते। अर्थात अगर चार चार नंबर का एक एक प्रश्न है, आठ नंबर लेने का काम अभी तक किसी में नहीं है, ठीक है ना। तो आप समझ सकते हैं कि ये ऐसे कुछ छोटे छोटे प्रश्न हैं, हम आगे चलते, लेकिन हम इन ऐसे प्रश्नों से इसलिए जोर दे रहे हैं क्योंकि यही सब ऐसे प्रश्न होते हैं जो नए कंप्यूटर को भी अपने पुराने कंप्यूटरों के बराबर कर देता है, है ना। तो देखिए भारतीय कला क्या प्रधान है, इसमें से इसका आंसर कुछ लोगों ने रेखा प्रधान दिया, कुछ लोगों ने धर्म प्रधान दिया। तो हम इसमें बता देना चाहते हैं कि पहला देखिए दीपक मध्येसिया जी के भारतीय कला धर्म प्रधान है, चलिए, और प्रियंका भारती कहना एक रेखा प्रधान है। चलिए हमने देखा कि जितने भी कमेंट आए हैं, जितने भी कमेंट आए, एक भी कमेंट हमको नहीं मिला, केवल धर्म और रेखा से ही संबंधित दोनों प्रश्नों के आंसर आप लोगों ने दिया। लेकिन एक प्रश्न का जो राइट आंसर है इस कमेंट में एक भी लोगों का नहीं आया है। अब आप समझ सकते हैं कि आप जितने लोग जुड़े हैं हमसे, हमको लगभग सतहत्तर लोग दिख रहे हैं, सतहत्तर लोग आप लोग क्लास कर रहे हैं, सतहत्तर लोगों में से किसी ने भी एक प्रश्न का आंसर तो दिया ही नहीं है। क्या आप इतने लोगों में से किसी के पास एक प्रश्न का आंसर नहीं है?
जबकि इसमें से कुछ लोग ऐसे जुड़े हैं जो एक बार दो बार एग्जाम दे चुके हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि पूरी तैयारी कर लिए हैं, जुलाई में एग्जाम होने वाला था, जून में एग्जाम होने वाला था। तो चलिए देखिए, हम आपको एक बार फिर से समझा दे रहे हैं, गहराई से अध्ययन करिए। ये भारतीय कला हमारा क्या है, भारतीय कला में हमने क्या समाहित किया है आपको समझना है। ये दोनों प्रश्न आप लिख लीजिएगा, किसी भी टीचर से जाइएगा, किसी भी टीचर से जाइएगा, अगर किसी का नंबर आप लोग के पास होगा, कहीं आप लोगों ने ट्रायल वगैरह लिया होगा, या किसी तरीके से अपने सीनियर से जाके पूछिएगा और दोनों प्रश्नों को पूछिएगा, बाकायदे पूछिएगा, इस भावना से नहीं कि उनको नहीं आता, ये भावना नहीं होनी चाहिए आपकी, आपकी भावना जानकारी वाली होनी चाहिए। जानकारी के उद्देश्य से पूछिएगा कि इन दोनों प्रश्नों का सही आंसर भैया बता दीजिए मुझे, मुझे नहीं मुझे विश्वास है कि इस प्रश्न का, दोनों प्रश्नों का पचासी परसेंट लोग आंसर दोनों का सही नहीं बता पाएंगे। एक प्रश्न का चलिए ठीक है बताएंगे, लेकिन फिर भी कंफ्यूजन रहेगा, लेकिन दोनों प्रश्नों का उत्तर हंड्रेड परसेंट नहीं बता पाएंगे, पचासी परसेंट लोग नहीं बता पाएंगे। तो देखिए, हम आपको समझा देना चाहते हैं कि इसमें हमने पहले प्रश्न में समाहित किया है, ये हमारा भारतीय कला है, ये हमारा क्या है, भारतीय कला है। और भारतीय कला से तात्पर्य होता है, समझिएगा बहुत अच्छी तरीके से, यहां पर काव्य कला भी है, यहां पर संगीत कला भी है, यहां पर चित्रकला भी है, यहां पर मूर्ति कला भी है, यहां पर स्थापत्य कला भी है। अर्थात इस भारतीय कला में सभी कलाएं, हमारी पांचों कलाएं समाहित हैं। अगर जब पांचों कलाएं हमारी समाहित हैं तो क्या बताइए कि क्या सभी पांचों कलाएं में रेखाएं ही प्रयोग होती हैं? स्थापत्य कला में रेखा प्रयोग होता है? नहीं होता। मूर्ति कला में रेखा प्रयोग होता है? नहीं होता। संगीत कला में रेखा प्रयोग होता है? नहीं होता। काव्य कला में रेखा प्रयोग होता है? नहीं होता, है ना। अर्थात केवल चित्रकला में रेखाओं का प्रयोग किया जाता है। तो पहले प्रश्न का आंसर रेखा प्रधान कैसे हो सकता है, समझ रहे हैं ना? तो जितने लोगों ने इस पहले प्रश्न का आंसर धर्म प्रधान दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। पहले प्रश्न का आंसर क्या है? राइट आंसर है धर्म प्रधान।
ये इसका सही आंसर है। अब ये भी हम समझा देते हैं क्यों, क्योंकि आपके दिमाग में प्रश्न बनेगा ऐसा क्यों। ऐसा इसलिए, काव्य प्रधान इसलिए है, काव्य में देखिए जब काव्यों की रचना, जब हमारे यहाँ ग्रंथों की रचना होना शुरू हुई, सबसे पहले जादू टोने से संबंधित गीतों की रचना हुई, ऋचाओं की रचना हुई, ठीक है। और वो जो ऋचाएं लिखी गई, जो जैसे ऋग्वेद ही लिखा गया, उसमें जो दोहे लिखे गए, जो भी चीजें लिखी गई, वो सभी के सभी क्या थी, पूजा पाठ से जुड़ी हुई थी, धर्म से जुड़ा हुआ था। इसलिए धर्म को ही आधार मानकर प्राचीन काल में ग्रंथों की रचना की गई। इसलिए काव्य कला का भी मुख्य आधार जन्म कैसे हुआ, धर्म के आधार पर। संगीत कला, भगवान शिव, भगवान शिव जो तांडव नृत्य किया करते थे, या जब देवी और देवताओं को, जब देवताओं को मदमस्त करना होता था, उस समय अप्सराएं नृत्य किया करती थी। राजा हम आप नृत्य का आनंद अब लेने लगे हैं। वैदिक काल में या जब ईश्वरवादी परंपराएं थी, उस समय दे, देवताओं को प्रसन्न करने के लिए नृत्य का जन्म हुआ था, अर्थात संगीत कला और गीतों का भी रचना हुई थी। उस समय इन संगीतों का, कलाओं का, क्योंकि ये जो काव्य दोहे और सोरठे या सवैये में गाए जाते हैं, इनकी भी रचना धर्म को ही आगे बढ़ाने के लिए, धर्म को प्रचार करने के लिए हुई। जैसे आप हम आप क्या करते हैं, सुबह सुबह भक्ति गीतों की को बजा लेते हैं, भक्ति गीत को बजाते हैं, सुनते हैं, आरती करते हैं, पूजा पाठ करते रहते हैं। तो प्राचीन काल में गीतों की रचना भी केवल पूजा पाठ जो हमारे वैदिक यज्ञ थे, यज्ञों के सफल बनाने के लिए किया जाता था। इसलिए संगीत का भी, संगीत कला का भी उद्भव या जन्म धर्म के आधार पर हुआ। चित्रकला, चित्रकला का भी उद्भव धर्म के आधार पर हुआ। आपको जैसे बताया गया है कि ब्रह्मा जो हैं, ब्रह्मा को पहला चित्रकार माना गया है, ब्रह्मा जी को पहला चित्रकार माना गया है। एक बार राजा नग्नजीत एवं भयजीत के राजदरबार में एक बूढ़ा व्यक्ति, एक बूढ़ा ब्राह्मण था और उसका एक ही लड़का था। वह अचानक किसी कारण मर गया और जब मर गया तो वह ब्राह्मण जो था वह उस लड़के को ले जाकर नग्नजीत या भयजीत राजा के पास गया। उसने कहा, अगर आप सही में राजा हैं तो हमारे इस पुत्र को जीवित करिए, तब हम मानेंगे कि आप सत्यवादी राजा हैं। तो उस समय नग्नजीत एवं भयजीत ने ब्रह्मा जी को प्रसन्न किया और जब ब्रह्मा जी को प्रसन्न किया तो ब्रह्मा जी ने उनको आदेश दिया कि आप एक इसका चित्र बनाओ और चित्र बना रेखा खींचो, फिर हम उसमें जान डाल देते हैं। तो नग्नजीत एवं भयजीत नामक जो ब्रह्मा जी के आदेश से जब चित्रों रेखा खींची गई, उसमें ब्रह्मा जी ने जान डाल दिया। इसलिए ब्रह्मा जी को पहला क्या माना गया, चित्रकार माना जाता है। ठीक है, इसलिए चित्रकला की भी रच, जो विकास हुआ वह धर्म के आधार पर हुआ।
मूर्ति कला हम देखते हैं, चाहे हम गांधार कला शैली देखें, चाहे हम मथुरा कला शैली देखें, जितनी भी कला शैलियां हैं, जितने देवी देवताओं की मूर्तियां बनी, प्रारंभ में पूजा पाठ के लिए बनी। हमारे चाहे वैदिक धर्म हो, चाहे हमारा जैन धर्म हो, चाहे हमारा बौद्ध धर्म हो, चाहे जो भी धर्म हो, सभी के प्रचार के लिए मूर्तियों का निर्माण करना सबसे पहले प्रारंभ हुआ था। इसलिए मूर्तियों के निर्माण की प्रक्रिया का प्रारंभ भी धर्म को बढ़ावा देने के लिए, धर्म के ही कारण मूर्तियों का निर्माण हुआ। स्थापत्य कला, स्थापत्य कला का जन्म हमने देखा कि समाधियों में हुआ। सबसे पहले समाधियों में हुआ। मृत आत्मा में ऐसा प्राचीन लोगों की मान्यता थी कि वे जादू टोने में विश्वास किया करते थे, और जादू टोने में विश्वास करने के कारण उनकी मान्यता थी कि जो मृतात्मा है उसके पास में सारी उसके वस्तुओं की चीजें रख देनी चाहिए, क्योंकि वह एक बार जिंदा होके आते हैं, जब जिंदा होके आते हैं तो उनके आवश्यकताओं की जो चीजें उनके पास रहेंगी तो वह उसका सेवन करेंगी। इसलिए उनकी आवश्यकताओं की चीजों को अच्छी तरीके से व्यवस्थित करने के लिए मस्तबों या समाधियों का अच्छी तरीके से प्रारंभ में निर्माण होना प्रारंभ हुआ, और बाद में उन्हीं मस्तबों, कब्रिस्तानों या बाद में चलकर आ, क्या बोलते हैं इनको, स्तूपों का बाद में पूजा पाठ करने की प्रक्रिया प्रारंभ हुई। अर्थात हमारे जो स्थाप स्तूपों के बाद बाद, बाद में मंदिरों का निर्माण हुआ। मंदिरों का निर्माण भी पूजा पाठ के लिए हुआ। अर्थात स्तूप चाहे मंदिर, इन सब का विकास धर्म के प्रचार के लिए किया गया था। अर्थात ये हमारे भारतीय कला में सभी कलाएं समाहित हैं। अर्थात संपूर्ण भारतीय कलाओं का जो प्रधान है, अर्थात वह क्या है, वह धर्म प्रधान है। अर्थात भारतीय कला क्या प्रधान मानी गई है, तो भारतीय कला हमारी धर्म प्रधान मानी गई है, क्योंकि धर्म के आधार पर ही इन सभी कलाओं का जन्म हुआ था। यह पहले प्रश्न का आंसर है। दूसरे प्रश्न का आंसर है, इसका जो राइट आंसर है वह है लय। इसका जो राइट आंसर है वह है लय। क्या आप जितने भी लोग कमेंट किए किसी के आंसर में लय आया हुआ है? आप लोग देख लीजिए पहले ये चीज जो लय आंसर हमने दिया है, क्या आप लोगों ने जितने लोग कमेंट दिए हैं क्या किसी ने लय आंसर दिया है? अब देखिए श्वेता यादव जी, इनका कहना है कि रेखा प्रधान है, थोड़ा आप चेक कर लिए प्लीज सर। रेखा जी, आपके अगर इतने समझाने पर भी अगर आपके समझ में नहीं आया है ना, अगर आपके इतना समझा, रेखा जो है भारतीय चित्रकला रेखा प्रधान है। अब आपको हम और भी समझा देते हैं, तो क्या करें, क्योंकि देखिए अगर प्रश्न हमारा ये होता, प्रश्न हमारा अगर यह होता कि देख लीजिए, हम यही समझाएंगे ताकि आप जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। अब अगर हमारा प्रश्न होता कि भारतीय चित्रकला, भारतीय चित्रकला या चित्रकला क्या प्रधान होती है, क्या प्रधान होती, अगर ये प्रश्न हमारा होता, यहां पे हमने चित्रकला की बात की है और हमने आपको बताया कि इन पांचों कलाओं में से चित्रकला एक है। जब हम चित्रकला की बात करेंगे तो चित्रकला हमारी जो होगी यह रेखा प्रधान हो जाएगी। जब हम चित्रकला की बात करेंगे तब ये रेखा प्रधान हो जाएगी। किसका ये आंसर था, क्या गई ये रेखा जी या कुछ श्वेता यादव जी? अगर आपको अब समझ में आया होगा तो अब आप अपनी सहमति दे दीजिए। जी बिल्कुल, अब आपके समझ में आ गया, तो आपका कमेंट आया जी सर सही कह रहे हैं आप, सॉरी मेरा गलत था। बिल्कुल, चलिए कम से कम देखिए होना चाहिए, लेकिन हाँ जहाँ गलतियां होगी मैं इसीलिए आपके साथ हूँ। मैं जानता हूँ रेखा जी कि वर्तमान समय के जितने भी मैं प्रश्न में आपको क्लियर करा दे रहा हूँ, अभी बहुत सारे नए टीचरों ने शुरू किया है, बहुत सारे नए टीचर पढ़ा रहे हैं, उनके पास अभी इतना भी तजुर्बा नहीं है कि पेपर कैसे बनते हैं और प्रश्न की भूमिका क्या है, प्रकृति क्या है, समझ रहे हैं ना। और मैं कह रहा हूं कि जितने लोग पढ़ा रहे होंगे आप सबका नाम लिख जानते होंगे, सब लोग के हो सकता नंबर होंगे, नहीं नंबर होगा, सब लोग का नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए आप लोग फेसबुक से, यूट्यूब से, कहीं से नोट कर लीजिए। और जितने प्रश्न पूछे हैं, जितने प्रश्न पूछे हैं इन प्रश्नों को लिख लीजिए। और पढ़ाने वाले जितने भी टीचर्स हैं अगर उसमें से पचास परसेंट भी सही प्रश्न बता देंगे, जो कहेंगे वो हार जाएंगे। अगर मैं आपके ये बात मेरी समझ में आ रही है तो आप किसी से मत बताइएगा सर ने कहा था, आप केवल प्रश्न को लिख लीजिए और लोगों को लिख के उनके व्हाट्सएप पर सेंड कर दिए, बोल दीजिए सर इसका राइट आंसर हमको दे दीजिए। देखिए आपको सही आंसर कितने मिलते हैं आपको, है ना। हमारा उद्देश्य ये है कि आपको अच्छी तरीके से जानकारी हो, आपको अच्छी तरीके से जानकारी हो और गलतियां ना हो। क्योंकि मैंने भी कई बार देखा है, हमने भी शुरुआत किया, जब हमने शुरुआत किया तो छोटे छोटे प्रश्न मुझे लगता था मैं सही करके आया हूँ। जब पेपर दे के आता था बहुत प्रसन्न होता था कि मैं एक सौ पच्चीस में तो बीस कर दिया हूँ, एक सौ इक्कीस कर दिया हूँ, एक सौ बाईस कर दिया हूँ। लेकिन जब पेपर आके मिलाता था, किताबों से मिलाने लगता था, जो हमारे सीनियर हुआ करते उनके साथ जब मिलाता था, पता चला प्रश्न आ जाता था पंचानवे, प्रश्न आ जाता था नब्बे। क्यों? क्योंकि ये छोटे छोटे जो प्रश्न होते हैं, जो छोटी छोटी बातें होती हैं, यह प्रश्न हम लोग क्या करते, ध्यान नहीं देते और गलतियां कर चले जाते। यह प्रश्न वैसे ही है जैसे आप एकदम प्लेन सड़क हो, भीड़ भाड़ ना हो, वहां तो गाड़ी आप चला लेंगे, खूब तेज भी चला लेंगे, लेकिन भीड़ भाड़ एकदम फ्री प्लेस पे गाड़ी चलाने वाला ड्राइवर अच्छा नहीं होता। ड्राइवर अच्छा वह होता है जो भीड़ भाड़ में गाड़ी अच्छी चला ले, एक्सीडेंट ना हो, सबको बचा, आपको सभी को बचा के बाहर निकाल दे, वह ड्राइवर अच्छा होता है। और ऐस, इस तरीके से हम चाहते हैं कि आप लोगों के अंदर गहराई पैदा हो, अच्छी जानकारी हो, है ना। हाँ, शैलेंद्र दीक्षित जी कहना है सर राइट, बिल्कुल धन्यवाद जी। चलिए अच्छी बात है। देखिए सब प्रियंका गुप्ता जी कहना बहुत अच्छा सर, सभी लोग धन्यवाद आप सभी लोगों का। तो इसमें से देखिए B L Sonkar ji, sir ji education की क्लास चल रही है। आ, बिल्कुल एजुकेशन की क्लास सात बजे से चलेगी, सात बजे से है, है ना, सात बजे आप देखिएगा। चलिए देखिए, तो ये दोनों आंसर इसमें देखिए लय इसलिए सही है कि जो आ, हमने देखा भारतीय कला की मुख्य विशेषता क्या है, तो ये भारतीय कला की जो मुख्य विशेषता है, तो ना हमने भारतीय मूर्ति कला की मुख्य विशेषता पूछी, ना हमने भारतीय काव्य कला की मुख्य विशेषता पूछी, ना हमने भारतीय स्थापत्य कला की मुख्य विशेषता पूछी, अर्थात हमने सभी कलाओं की विशेषता पूछी, काव्य कला, संगीत कला, चित्रकला, मूर्ति कला और स्थापत्य कला, मैंने सबकी विशेषता पूछी और सभी में एक ही चीज समाहित है, और वह क्या है? लय। अगर काव्य अच्छा तरीके से आप अच्छे तरीके नहीं गाएंगे तो अच्छा नहीं होगा। संगीत भी आप अगर लय और धुन ताल से नहीं करेंगे तो सही नहीं होगा। चित्र भी अगर रेखाओं का लय के साथ सामंजस्य नहीं बनाएंगे, लयात्मकता नहीं पैदा करेंगे तो चित्र अच्छा नहीं बनेगा। और मूर्तियां भी अगर लयात्मक भावपूर्ण नहीं बनाएंगे तो अच्छी मूर्तियां नहीं कहलाएंगी। और हमारा जो स्थापत्य है, जो हमारे भवन हैं, और भवन भी अगर आप अलंकृत अच्छे तरीके से नहीं करेंगे, उसके सजाने उसमें लय पैदा नहीं करेंगे, एकदम सीधा सीधा खड़ा करके जोड़ के कर दीजिए, तो वह भवन भी अच्छा नहीं माना जाता है। अर्थात चाहे भवन निर्माण हो, चाहे मूर्ति निर्माण हो, चाहे चित्र निर्माण हो, चाहे संगीत हो, कोई गीत हो, कोई काव्य हो, लय सभी में समाहित है और सभी को अच्छी तरीके से प्रदर्शित करने के लिए लय होना अति आवश्यक है। इसलिए सभी भारतीय कलाओं की जो मुख्य विशेषता मानी जाती है वह लय को माना गया है। ठीक है, चलिए देखिए, दीपक मध्यस्थी जी कहना गर्व है सर आप पर। अरे ठीक है दीपक जी, सब सही है, बस आप लोग हाँ। और उषा जान कहना है सर आज इंग्लिश की क्लास नहीं चलेगी, चली क्यों? चले आ, अभी तो हो सकता है कि मैडम ना हो इसलिए नहीं चली होगी। आ, Sudha Yadav ji thank you so much sir, हम लोगों को सुपर सर, धन्यवाद जी। श्वेता यादव जी सर आप सुपर से भी ऊपर sir, very nice, thank you जी। चलिए सर डेली क्लास चलती है। छोटू राज जी हाँ बिल्कुल, अभी क्लास रोज कंटिन्यू चल रही है और अभी पब्लिक क्लासेस चल रही हैं जिनके एडमिशन्स हैं कल से। अच्छा तो देखिए आज तक ही पब्लिक क्लासेस थी, अगर अब आप लोग को कंटिन्यूअस हमारी क्लास करनी है तो यहाँ पे जो भी नंबर्स दिए गए हैं उन नंबरों पे आप बात कर लीजिए, और बात करने के बाद अब अगर आप फीस पेड करेंगे, फीस पेड करेंगे तभी आप क्लास ले पाएंगे। आज के बाद जो पब्लिक क्लासेस हमारे थी वे बंद कर दी जाएंगी, अब लिस्टेड क्लास हो जाएंगी। अब वही हमारे मित्र या हमारे प्रतियोगी क्लास ले पाएंगे जिनकी फीसें यहाँ पर पेड हैं, और जिनके पास लिंक जाएगा वही क्लास ले पाएगा। इसलिए जितने भी इच्छुक अभ्यर्थी हैं अगर उनको क्लास करनी है तो आप लोग दिए गए नंबरों पे बात करके आप एडमिशन ले लीजिए, और एडमिशन लेने के बाद कंटिन्यूअस क्लास हमारी करिए, है ना। आज तक की पब्लिक क्लास थी, अभी हमें सूचना मिली आज तक पब्लिक क्लास है थी, उसके बाद अब जब क्लास होगी तो लिस्टेड क्लास रहेगी। तो इसलिए आप लोग को जितने लोग को कंटिन्यू क्लास करना है आप लोग एडमिशन ले लीजिए, है ना, फिर ताकि आप लोग कंटिन्यू जोड़ सकें। और ऐसे बीच बीच में कभी दस दिन पंद्रह दिन कभी टेस्ट सीरीज या किसी रूप में पब्लिक रहेंगे तो अगर अगर आप लोग एडमिशन नहीं लेंगे तो मुलाकात होती रहेगी आप लोगों से, है ना। बी एल सोनकर जी कहना सर जी मोबाइल नंबर भेज दीजिए। ठीक है, ये नंबर दिए गए हैं, देखिए आपके सामने लिखा गया है एक रजिस्ट्रेशन का तिरासी अट्ठारह इक्यासी छब्बीस पचास, इस पर आप ऑफिशियल नंबर है, ऑफिशियल नंबर पे बात कर लीजिए, है ना।
व्हाट्सएप,
हम्म
इस नंबर पर व्हाट्सएप।
हाँ ये देखिए और भी आपको नंबर दिए गए हैं और उसको भी का उस व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप लोग बात कर लीजिएगा। देखिए इसमें मनोज उपाध्याय कल कल कला के तत्व पढ़ाएंगे क्या सर? देखिए मनोज जी कला के तत्व अभी नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि अभी आप लोग के एग्जाम नहीं होने वाले हैं, अभी आप लोग रिवाइज कर लीजिए। अभी जो लोग भी नए स्टूडेंट्स हैं, जो लोग जिनके एडमिशन हो रहे हैं वो भी पढ़ लें और साथ में ही कला के तत्व पढ़ा दिया जाएगा। हम पढ़ाना हमें को है, चाहे अभी पढ़ा दें चाहे हम आपको दो महीने बाद पढ़ा दें, या नहीं होगा तो अभी एक घंटे क्लास चल रही, थोड़ी सी ये समस्याएं जो आपकी कोरोना की है, क्योंकि अभी थोड़ा सा समय लेके कुछ क्लासेस चल रही हैं और थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा तो एक क्लास ये कंटिन्यूअस लेंगे, उसके लिए एक अलग क्लास लेके आप लोग को चार पांच क्लास में उसको खत्म कर देंगे, ठीक है। तो इस के साथ आप लोगों से हम नेक्स्ट टाइम फिर मिलते हैं, कल मिलते हैं। कल तक के लिए आप सभी लोगों को आ, हमारा नमस्कार है। लेकिन अगर आप लोग जितने लोग को क्लास करनी है आप लोग दिए गए नंबरों पर बात करके एडमिशन ले लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टाइम फिर मिलते हैं, आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार।